हेलो स्टूडेंट, गुड इवनिंग। कैसे आप सभी? उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आप सभी का फिजिक्स में I help you में। जैसे कि आप सभी को पता है कि हमारी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का डिस्कस करते हैं। हम क्लास 11 के थर्टीन चैप्टर उच्च पादपों में प्रकाश संश्लेषण की क्रियाएं पढ़ रहे थे, जिसमें अभी तक हमने बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं। इसमें से आपने देखा कि किस प्रकार से प्रकाश अभिक्रिया हो रही है, किस प्रकार से जो प्रकाश संश्लेषी वर्णक है वे अपना कार्य प्रदर्शित कर रहे हैं। अचक्रीय प्रकाश संश्लेषण और चक्रीय प्रकाश संश्लेषण आप पढ़ चुके हो। क्लास शुरू करने से आप सभी मुझे ये बता दीजिए कि ऑडियो वीडियो सब क्लियर है? Aman Kumar good evening, crazy gamer good evening, Aastha, Mandeep, सबको गुड इवनिंग। ठीक है अमन कुमार, टाइम हो गया है, आप तो पहुंच गए हो टाइम से, अच्छी बात है। ठीक है, तो ऑडियो वीडियो सब clear? Hmm Pankaj Prajapati good evening. हाँ मुझे पता है आपका नाम पंकज है। सुमित त्रिपाठी जुड़ चुके हैं, अमन कुमार, सबको गुड इवनिंग। तो ऑडियो वीडियो सबको क्लियर होगी इसका मतलब। तो यहाँ पर सभी को जब तक, जहाँ तक मैंने आपको पढ़ाया है वहां तक आपको मुझे लगता है कि क्लियर हो गया था। कल आपने ये भी पढ़ लिया था कि किस प्रकार से एटीपी ऊर्जा बन रही थी, जिसे हमने रसोपरासरणी परिकल्पना के द्वारा समझा था। जब अवकाशिका में जो प्रोटॉन थे आपकी, उसकी मात्रा बहुत अधिक पड़ गई थी, जिसे हमने प्रोटॉन परिकल्पना है ना, प्रवणता कह रहे थे। किस प्रकार से एटीपी सिंथेटेज एंजाइम काम कर रहा था, ये सब आपको क्लियर हो गया होगा कल के टॉपिक में। चलिए, good evening Durga Prasad, Sapna, Aastha good evening. चलिए तो फिर आज की क्लास शुरू करते हैं। आज की क्लास में आपने पढ़ना है कि अप्रकाशीय अभिक्रिया। अब तक हमने जितना भी पढ़ा था वो सारा प्रकाशीय अभिक्रिया के अंतर्गत चल रहा था। प्रकाश की प्रेजेंस में एटीपी का निर्माण हो रहा था, एनएडीपीएच का निर्माण हो रहा था, वहां पर अचक्रीय और चक्रीय अभिक्रियाएं हो रही थी, फोटोसिस्टम फर्स्ट, फोटोसिस्टम सेकंड, ये सब के सब आपने पढ़ा था प्रकाशीय अभिक्रिया के अंतर्गत। आज हम पढ़ेंगे अप्रकाशीय अभिक्रिया। तो सबसे पहले अगर मैंने आपको जब पहली क्लास ली थी तो मैंने वहां पर आपको ये बता दिया था अप्रकाशीय अभिक्रिया को हम ब्लैकमैन अभिक्रिया भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो अभिक्रिया होती है ये प्रकाश की अनुपस्थिति में होती है। ये प्रक्रिया आपकी होती है जब प्रकाशीय अभिक्रिया जो उत्पाद बनाती है, उत्पाद अर्थात जो एटीपी और एनएडीपीएच जो उत्पाद बनते हैं, यहाँ पर अप्रकाशीय अभिक्रिया इन्हीं उत्पाद का प्रयोग करके आगे भोजन का निर्माण करेगी। भोजन अर्थात ग्लूकोज का निर्माण करती है। तो आप देखोगे आपके किस प्रकार से एटीपी और एनएडीपीएच की उपस्थिति में जो कार्बन डाइऑक्साइड, जो कार्बन डाइऑक्साइड हम ले रहे थे प्रकाश संश्लेषण में समीकरण में, वो किस प्रकार से ग्लूकोज में परिवर्तित होगा। क्लियर? इतनी बात सबको समझ में आ गई है? ठीक है, सुमित, अमन कुमार, आस्था, सपना, राजीव, इंडियन, सबको गुड इवनिंग। ठीक है, सबको क्लियर भी होगा बहुत अच्छे से और क्लियर भी रखना। तभी मैंने कहा ना सारे चैप्टर एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, ये पूरे टॉपिक आगे आप प्रकाश श्वसन की जो अगला चैप्टर होगा वो भी तब आएगा जब आपको ये सारी चीजें पता होगी, तभी आपको पता चलेगा कि वहां पर किस प्रकार से माइटोकॉन्ड्रिया में इलेक्ट्रॉन परिवहनित हो रहे हैं। ठीक है, तो ये सारी चीजें क्लियर रखना। आज अभी तक आपने हरित लवक में देखा कि किस प्रकार से इलेक्ट्रॉन परिवहनित हो रहे थे चक्रीय रूप में और अचक्रीय रूप में। चलिए तो अब हम स्टार्ट करते हैं अप्रकाशीय अभिक्रिया, जिसे हम जैव संश्लेषी अभिक्रिया भी कहते हैं और इसे हम ब्लैकमैन अभिक्रिया भी कहते हैं, क्योंकि ब्लैकमैन नामक वैज्ञानिक ने इस अभिक्रिया की खोज की थी, जिस आधार पर हम ये कह सकते हैं कि इस अभिक्रिया को हम ब्लैकमैन अभिक्रिया भी कहते हैं। क्लियर? चलिए अब आते हैं हम यहाँ पर। तो सबसे, और इसको ये भी बोलेंगे आप फोटोसिंथेसिस कार्बन रिडक्शन साइकिल। एक मिनट, हाँ ठीक है। अब देखो इसमें क्या हो रहा है, फोटोसिंथेसिस कार्बन रिडक्शन साइकिल, अर्थात जब आप प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया देखते हो तो आप देखते हो ना कि कार्बन, जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है वो किस प्रकार से ग्लूकोज का निर्माण करती है। आपने देखा होगा जब हम प्रकाशीय अभिक्रिया, प्रकाश संश्लेषण के समीकरण लिखते हैं ना, CO2 plus H2O है ना, gives C six H twelve O six plus H two O plus O two, ऐसे ही लिखते हैं है ना। और अगर बैलेंस करें तो सी सिक्स एच ट्वेल्व ये करते हैं हम, ये ट्वेंटी टू और ये सिक्स है ना, ट्वेल्व और ये सिक्स, इस प्रकार से करते हैं। तो देखो जब क्या हुआ, जल का अपघटन आपने पढ़ लिया है प्रकाशीय अभिक्रिया में किस प्रकार से जल का अपघटन होता है, और यहाँ पर ऑक्सीजन का निर्माण के साथ साथ एनर्जी का भी निर्माण हो रहा है, है ना। अब ये बात तो आपने पढ़ ली थी। आज जो अप्रकाशीय अभिक्रिया है आप इसमें देखोगे किस प्रकार से CO2, जब CO2 टूटेगा, और ये CO2 टूटता है कब, जब ATP और NADPH ऊर्जा का, क्योंकि अपर, अप्रकाशीय अभिक्रिया देख रहे हैं तो अप्रकाशीय अभिक्रिया में CO2 कैसे टूटेगा, जब ATP और NADPH जो ऊर्जा फॉर्म थी, ठीक है, जब ये प्रेजेंट होगी तो CO2 टूटता है किसमें, ग्लूकोज में टूटता है। ठीक है, तो ये आपको पढ़ना है किस प्रकार से एनर्जी का यूज करेंगे, ये पूरी प्रोसेस आपको पढ़नी है, इसलिए आपको क्लियर रखना है। चलिए तो हम देखते हैं अप्रकाशीय अभिक्रिया। समीकरण याद रखना है, प्रकाश संश्लेषण की एक एक नंबर में आपसे जरूर पूछी जाती है, इसलिए समीकरण सबको अच्छे से याद होनी चाहिए। ठीक, तो अभी अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगी, क्योंकि ये बेसिक जो है ये मैं आपको पहले भी पढ़ा चुकी हूँ, मैंने हमेशा आपको बोला है कि जो प्रकाशीय अभिक्रिया होगी वो आपकी ग्रेनम में होती है, जो सिक्केनुमा संरचना होती है, लेकिन जो आपकी अप्रकाशीय अभिक्रिया होती है वो स्ट्रोमा में होती है, जो यानी कि पत्ती का जो पूरा भाग होगा है ना, ग्रेनम को छोड़ करके जितना जो भाग पाया जाता है वो कहलाता है स्ट्रोमा।
तो इसलिए आपको ध्यान रखना है, जो ये अभिक्रिया होगी ये आपकी स्ट्रोमा में होती है। स्ट्रोमा अर्थात अगर हम ये पत्ती की बात कर रहे हैं, है ना, इसमें अगर हम देखते हैं कि यहाँ पर क्या पाया जा रहा है, ये ग्रेनम है, ये इस प्रकार से, ठीक है, ये आपस में जुड़े हैं स्ट्रोमा लैमिला से, और यहाँ पर क्या है, ये जो जितना भाग बच रहा है, ये बाकी जितना भाग बच रहा है, यहाँ पर होती है अप्रकाशीय अभिक्रिया। क्लियर? और ये जो भाग कहलाता है ये कहलाता है स्ट्रोमा। तो बस इतनी ध्यान रखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट दो क्वेश्चन है तो बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रकाशीय अभिक्रिया कहाँ होगी, ग्रेनम के थैलोकॉइड के अंदर, और जो अप्रकाशीय अभिक्रिया होती है वो स्ट्रोमा में होती है। क्लियर इतनी बात? चलिए अब आगे चलते हैं। तो ये वही कह रहा है पहला पॉइंट कि अप्रकाशीय अभिक्रिया हरित लवक के स्ट्रोमा में होती है। क्लियर है ये सबको, ठीक है। अब देखेंगे अप्रकाशीय अभिक्रिया में, ये भी मैंने आपको बता रखा है कि अप्रकाशीय अभिक्रिया में प्रकाशीय अभिक्रिया के उत्पाद, है ना, उत्पाद बन रहा था प्रकाशीय अभिक्रिया में, एटीपी बन रहा था, ठीक है, और एनएडीपीएच बन रहा था, दोनों उत्पाद बन रहे थे। वो क्या करता है, जो अप्रकाशीय अभिक्रिया होता है वो इन उत्पादों का प्रयोग करके भोजन बनाएगा। क्लियर इतनी बात सबको क्लियर है, ठीक। अब अगर हम यहाँ पर देखेंगे प्रकाशीय अभिक्रिया के दौरान CO2 हरित लवक से वातावरण में मुक्त हो जाती है। जो वहां पर ऑक्सीजन निकलेगी वो क्या हो जाती है, यहीं से बाहर निकल जाती है, वो वातावरण में आ जाएगी, है ना, जो क्योंकि यह हो रहा है प्रकाशीय अभिक्रिया में O2 जो निकलेगी वो वातावरण में आ जाती है, ठीक है, इतनी बात ध्यान रखना है। चलो इसे हम समझेंगे, पहले हमें थोड़ा और बातें जाननी है, ठीक है। और जो अप्रकाशीय अभिक्रिया ऐसी अभिक्रिया होती है, सबसे पहले क्या होगा, जिसमें एटीपी और एनएडीपीएच के द्वारा CO2 का स्वांगीकरण से ग्लूकोज का निर्माण होगा। जो मैंने अभी आपको समीकरण से समझाया था, यहाँ पर CO2 टूटेगा और आगे चल करके वो क्या बनाता है, ग्लूकोज बनाता है, ठीक है। तो ये बात आपको एकदम क्लियर ध्यान रखनी है कि किस प्रकार से ग्लूकोज का निर्माण होगा, ठीक है। अब यहाँ पर CO2 का जो निर्माण हो रहा है, इस पूरी अभिक्रिया को किसने बताया है, जो ग्लूकोज बन रहा है, ये पूरी अभिक्रिया को जो बनाने बताने वाले वैज्ञानिक थे वो वैज्ञानिक केल्विन थे। इन्होंने बताया कि किस प्रकार से जब CO2 का निर्माण होता है, है ना, CO2 CO2 से हम ग्लूकोज का निर्माण कर रहे हैं, तो इन्होंने इस प्रोसेस को समझाया कि जब CO2 से ग्लूकोज का निर्माण हो रहा होगा तो यहाँ पर कितने एटीपी अणु के निर्माण की आवश्यकता होगी, ठीक है, जो प्रकाशीय अभिक्रिया के कितने ऐसे एटीपी अणु होंगे जिनकी आवश्यकता यहाँ इस चक्र में पड़ने वाली है। तो ये कौन वैज्ञानिक थे, केल्विन ने बताया था। इन्होंने क्या बताया था, तो यहाँ पर एक बात ध्यान रखनी है, ये छोटी छोटी बातें पूछी जाती है, मैं आपको पूरे अच्छे से ये जो आपको चार्ट दे रखा है केल्विन चक्र ये समझाऊंगी, लेकिन उससे पहले आपको थोड़े से बेसिक चीजें पता होनी चाहिए, तो ये ध्यान रखना है। क्या बताया था इन्होंने, CO2 के यौगिकीकरण के परिणाम स्वरूप बना पहला पहला, ठीक है, पहला बोल रहा है जो भी CO2 जैसे ही यौगिकृत हो जाता है उसके पश्चात जो पहला उत्पाद बनेगा वो हमेशा तीन कार्बन वाला बनता है। तीन कार्बन होंगे, जो क्या होगा, तीन कार्बन वाला कार्बनिक यौगिक बनेगा, जिसका नाम होता है थ्री फास्फोग्लिसेरिक अम्ल। नाम याद रखना है थ्री फॉस्फोग्लिसेरिक अम्ल, ठीक है, ठीक है, थ्री फॉस्फोग्लिसेरिक एसिड होता है, जिसे हम कहते हैं, ये क्या कहेंगे, पीजीए बोलते हैं। क्लियर इतनी बात? पहला, अगर हम कहते हैं कि यहाँ पर अधिकांश जो पौधे होते हैं, सिर्फ यहाँ पर किसकी बात करें, अधिकांश जो पौधे होंगे जब उनमें CO2 का यौगिकीकरण होगा अर्थात ग्लूकोज बनने वाला होगा, तो वहां पर जो सबसे पहला उत्पाद बनेगा वो बनता है तीन कार्बन वाला कार्बनिक यौगिक, जो होता है कौन, फॉस्फोग्लिसेरिक अम्ल। क्लियर इतनी बात? ये मैंने क्या कहा, अधिकांश पादपों में होगा। लेकिन अगर हम कुछ पादपों की बात करेंगे, कुछ पादप ऐसे होते हैं जो क्या करेंगे, CO2 का जो पहला उत्पाद बनेगा, जैसे CO2 का यौगिकीकरण होगा, ठीक है, उससे ग्लूकोज बनने से पहले क्या बनेगा, चार कार्बन वाला बनता है, चार कार्बन वाला जिसे हम ओ ओ ओ कहते हैं, जो कि हमारा होता है ऑक्सैलो एसिटिक अम्ल। दो नाम याद रखने हैं। अगर आपसे ये पूछा जाएगा कि जो क्या होंगे, जब CO2 का यौगिकीकरण होगा, अधिकांश पादप की बात करेंगे तो चार कार्बन वाला कार्बनिक यौगिक कौन सा होगा, तो आपको पता होना चाहिए थ्री फॉस्फो फॉस्फोग्लिसेरिक अम्ल, ठीक है, जिसे हम पीजीए बोलते हैं। अगर हमसे तीन कार्बन वाला पूछा, मोस्टली तो आप यही पढ़ोगे चार कार्बन वाला, ठीक है, लेकिन कुछ पादप जो होते हैं उनमें क्या होता है, ऑक्सैलो एसिटिक अम्ल पहला उत्पाद बनता है। पहला उत्पाद से मतलब कि जैसे कि जैसे CO2 पहले टूटेगा धीरे, क्योंकि ये प्रोसेस क्या होगी, बहुत धीमी गति से होगी, इतनी जल्दी जल्दी ऐसा नहीं होगा कि CO2 से आप जैसे समीकरण में देखते हो तो CO2 से सीधा ग्लूकोज बन जाएगा, नहीं, धीरे धीरे पहले एक एक स्टेप होता है, उसके बाद ही ग्लूकोज का निर्माण होगा, ठीक है। और वो स्टेप को हम केल्विन चक्र में पढ़ते हैं। और कहीं पर भी अगर आप ये को ये क्वेश्चन आ गया कि केल्विन चक्र कौन सी अभिक्रिया के अंतर्गत आता है, तो ये ध्यान रखना है अप्रकाशीय अभिक्रिया के अंदर केल्विन चक्र आता है, ठीक है, जिसमें क्या होगा, CO2, CO2 का यौगिकीकरण होता है और उसके पश्चात ग्लूकोज का निर्माण होता है। क्लियर इतनी बात सबको क्लियर? ठीक है, तो मैंने सिर्फ दो अभी यहाँ पर इंपॉर्टेंट आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर चार कार्बन वाला आपको पूछेंगे कि CO2 का यौगिकरण चार कार्बन की बात करेंगे अगर, तो यहाँ पर क्या होगा आपका आंसर, ऑक्सैलो एसिटिक अम्ल। क्लियर? और अगर तीन कार्बन की बात करेंगे, वैसे मोस्टली यही होगा, तीन कार्बन की बात करते हैं तो थ्री फॉस्फोग्लिसरिक अम्ल होता है। इतनी बात किस किस को क्लियर हो गई जल्दी बता दो, सिर्फ दो चीज मैंने बताई है, बताइए। ठीक है, दुर्गा प्रसाद, अमन, लालू सिंह, आस्था, हाँ ठीक है ना, क्योंकि केल्विन चक्र को पढ़ने से पहले ये बातें आपको पता होनी चाहिए। ये सारी बातें अगर पता है आपको तो आपको अच्छे से आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने ये भी लिखा है कि इसी समय से क्या हुआ, CO2 के यौगिकरण को दो विधियों में बताया। अर्थात कौन सी विधि, अगर तीन कार्बन वाला होगा जिसे हम पीजीए क्या बोल रहे हैं, फॉस्फोग्लिसरिक अम्ल बोलते हैं, ठीक है। और ये जो तीन कार्बन वाला पढ़ते हैं हम, ये पढ़ते हैं हम केल्विन चक्र के अंदर, ठीक है। यानी तीन कार्बन से हम ग्लूकोज का जो निर्माण होगा, पहले CO2 टूटा तीन कार्बन वाले कार्बनिक यौगिक में और उसके बाद ग्लूकोज का निर्माण होता है, वो हम पढ़ते हैं केल्विन चक्र के अंतर्गत। क्लियर इतनी बात। और अगर हम चार कार्बन की बात करते हो तो यहाँ पर हम पढ़ते हैं किसे, यहाँ पर हम C4 पथ को पढ़ते हैं, जिसे हम हैच स्केल चक्र भी कहते हैं। क्लियर इतनी बात। तो यहाँ पर इस चैप्टर में आपको दो चक्र दे रखे हैं, केल्विन चक्र और C4 चक्र। वैसे कैम चक्र भी होता है, तो यहाँ पर आपको जो दे रखा है, अगर तीन कार्बन की बात करेंगे तो आप केल्विन चक्र पढ़ोगे, ठीक है, याद रखना है केल्विन तीन कार्बन के लिए पढ़ोगे, और चार के लिए पढ़ोगे तो ऑक्सैल, यानी कि आप C4 चक्र पढ़ोगे, यानी कि ऑक्सैलो एसिटिक अम्ल की बात हो रही है, तो यहाँ पर आप हैच स्केल चक्र भी इसी को बोलते हैं, C4 चक्र। क्लियर इतनी बात सबको? ठीक है, सब कह रहे हैं क्लियर है, तो सबको क्लियर हो गई। अब चले केल्विन चक्र के बारे में हम देखते हैं कि क्या है केल्विन चक्र। ठीक है, अब यहाँ पर सबसे पहले जो C3 पथ है, जो कि आज का टॉपिक ही है कि केल्विन चक्र क्या है, केल्विन चक्र। तो यहाँ पर सबको अब तक ये बातें तो क्लियर हो गई होगी कि यहाँ पर आपको देखना है जो CO2 जब टूटने लगेगा तो उसका जो पहला उत्पाद बनेगा वो तीन कार्बन वाला कार्बनिक यौगिक बनेगा। उसके पश्चात उसमें अलग-अलग क्रियाएं होगी, वो क्या करता है, प्रकाशीय अभिक्रिया के द्वारा बना जो उत्पाद होगा यानी एटीपी होगा उसका यूज करेगा और धीरे-धीरे क्या करता है वो यहाँ पर ग्लूकोज का निर्माण करेगा। बस इतना आपको ध्यान रखना है, ध्यान से समझना है, बाकी कुछ नहीं है केल्विन चक्र में, इजी में आपको याद हो जाएगा। क्लियर। तो यहाँ पर सबसे पहले जो केल्विन वैज्ञानिक थे उन्होंने कोरेला नामक हरे शैवाल पर इसका प्रयोग करा था। ये बात ध्यान रखोगे, कभी-कभी ये भी पूछा जाता है कौन से शैवाल पर उन्होंने काम करा या किस पादप पे करा, कुछ भी बोल सकते हैं, तो आपको याद होना चाहिए कोरेला नामक हरित शैवाल पर इन्होंने सबसे पहले इसका प्रयोग किया था कि किस प्रकार से तीन कार्बन वाले से आगे ग्लूकोज का निर्माण होता है। क्लियर इतनी बात? ठीक, अब आगे चलते थोड़ा सा यहाँ पर देखेंगे, वैज्ञानिकों ने बताया कि जो केल्विन था यानी कि सी थ्री पथ था वो कैसा है, चक्रीय पथ है। ये भी ध्यान रखना है, चक्रीय पथ। अब मुझे आपको चक्रीय के बारे में बताने की तो जरूरत नहीं है क्योंकि पहले वीडियो में हमें पता है चक्रीय पथ कैसा होगा, अगर यहाँ से क्या होगा, कोई भी उत्पाद, हम बोल रहे हैं ना कोई उत्पाद बनेगा तो वापस क्या होगा, वो वहीं आ जाता है। यानी कि अगर इसका निर्माण हो रहा है यहाँ पर, ठीक है, कुछ और अगर उत्पाद भी बनाना होगा तो उस उत्पाद से वापस वही पदार्थ बन जाता है, इसे हम कहते हैं चक्रीय, चक्र के रूप में चलता है, ठीक है। किसी पदार्थ से कोई उत्पाद बना और उसी उत्पाद से वापस अगर वो पदार्थ दोबारा बन जाता है तो हम इसे क्या कह रहे हैं, चक्रीय कहते हैं, ठीक है। तो याद रखना है जो केल्विन चक्र है वो एक चक्रीय अभिक्रिया है, अर्थात यहाँ पर जैसे ही CO2 का यौगिकीकरण होगा उसके वापस क्या बन जाता है, वापस उसका जो जो तीन कार्बन वाली श्रृंखला है वो वापस से बन जाती है, ठीक है। धीरे धीरे यानी कि एक चेन रिएक्शन टाइप की होगी, लेकिन वो चक्रीय रूप में होगी। क्लियर इतनी बात? चलिए आगे चलते हैं। अब यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, CO2 से क्रिया करने वाला यौगिक, ये याद रखना है CO2 से क्रिया करने वाला, क्योंकि क्या है, मैंने कहा ये एक धीमी गति से होने वाली प्रोसेस है, धीरे धीरे होगा। सबसे पहले CO2 का यौगिकीकरण होगा, तो यौगिकीकरण करने के लिए किसी एंजाइम्स की आवश्यकता होना बहुत आवश्यक है, है ना, वरना CO2 का यौगिकीकरण कैसे होगा, है ना। तो यानी कि यहाँ पर जो क्या होता है, RUBP ribulose one five bis phosphate पुनः उत्पादित हो जाएगा, ठीक है। हमने यहाँ पर क्या बोला है इसे, जो राइबुलोज वन फाइव बिस फॉस्फेट पुनः उत्पादित हो जाएगा। आपको जो केल्विन चक्र पढ़ना है वो आपको तीन भागों में पढ़ना है, बस इतना याद रखो। इसके बाद हम सीधा पीछे समझते हैं डायग्राम से, ठीक है। यहाँ पर तीन पद पढ़ने हैं, कार्बोक्सिलीकरण पढ़ना है, ठीक है। केल्विन चक्र के तीन पद, कार्बोक्सिलीकरण होगा, अपचयन होगा और पुनरुद्भवन होगा, ठीक है। कार्बोक्सिलीकरण में क्या हो जाएगा, CO2 reduction हो जाएगा, CO2 टूटने लग जाएगा, उनका यौगिकीकरण हो जाएगा, ठीक है। अपचयन होगा उसके पश्चात और लास्ट में रीजनरेशन यानी उसका पुनः निर्माण होगा। तो इस प्रोसेस को हम समझेंगे डायग्राम से, तो ध्यान से समझना आपको। चलिए, ये आपके एनसीईआरटी में बहुत अच्छा सा डायग्राम भी दे रखा है ना आपको, सबको दिख रहा है, सबको दिख रहा है ना डायग्राम? चलिए ठीक है, सब कह रहे हैं कि दिख रहा है तो अच्छी बात है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले क्या होता है। सबसे पहले अगर हम CO2 के यौगिकीकरण की बात करते हैं, ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पर देखोगे आप ये प्रोसेस यहाँ से स्टार्ट हो रही है। अच्छा एक मिनट, ये है आपका CO2, ठीक है, CO2 होगा, कहाँ है CO2 पाया जा रहा है, CO2 होगा, सबसे पहले उसका यौगिकीकरण होगा, ठीक है। यहाँ पर CO2 होगा, उसका यौगिकीकरण किस एंजाइम की उपस्थिति में होता है, तो आपको रुबिस्को नामक एंजाइम, क्या बोला मैंने, रुबिस्को, को, ठीक है, ये ध्यान रखना है, इसका पूरा नाम बताऊंगी। रुबिस्को नामक एंजाइम्स की उत्प्रेरणा से CO2 का यौगिकीकरण होता है। तो CO2 किसमें चेंज होगा पहले? सबसे पहले वो चेंज होता है राइबुलोज वन फाइव बिसफॉस्फेट में। क्लियर इतनी बात? सबसे पहले क्या हुआ, CO2 का यौगिकीकरण होगा और किसकी प्रेरणा से होता है, यहाँ पर रुबिस्को, रुबिस्को एंजाइम्स की प्रेजेंट में यहाँ पर CO2 किसमें परिवर्तित हो गया है, राइबुलोज वन फाइव बिसफॉस्फेट में। इतनी बात क्लियर सबको? ठीक है, थोड़ा जूम करूं, अच्छा इतना तो दिख रहा है, ये स्क्रीन के बाहर ना चला जाए। चलो दिख रहा होगा ना, ठीक है। वैसे एनसीईआरटी की बुक में आपका डायग्राम बन रखा है, मैं उसको समझा रही हूँ, ठीक है। प्रोसेस आप थोड़ा थोड़ा दिमाग में भी ध्यान रखना है, एनसीईआरटी की बुक में बना है, ठीक। अब सबसे पहले मैंने क्या कहा, CO2 का यौगिकीकरण होगा, यहाँ पर कोई एंजाइम प्रेजेंट होगा, यानी यहाँ पर रुबिस्को एंजाइम प्रेजेंट होता है, उसके कारण CO2 का यौगिकीकरण होता है राइबुलोज वन फाइव बिसफॉस्फेट में। इतनी बात क्लियर, ठीक है। अब सबसे पहले CO2 यहाँ पर क्या हो रहा है, CO2 का कार्बोक्सिलीकरण हम इसे बोलते हैं। जैसे CO2 change हो गया है, ये सब कौन सी अभिक्रिया के अंतर्गत हुआ, कार्बोक्सिलीकरण के अंतर्गत CO2 का यौगिकीकरण हुआ, किसमें, राइबुलोज वन फाइव बिसफॉस्फेट में। और यहाँ पर जो एंजाइम था वो कौन था, रुबिस्को एंजाइम था। इतनी बात क्लियर, ठीक है। RUBP यानी कि हम बोलेंगे ribulose one five bisphosphate carboxylic acid. इतनी बात क्लियर रखना है, इसका एंजाइम का नाम ये है, ठीक है। अब आगे चले तो इसमें ध्यान रखना है आपने कि ये सारी जो ये अभिक्रिया हुई है, है ना, CO2 का यौगिकरण रुबिस्को एंजाइम्स की प्रेजेंट में यहाँ पर राइबुलोज वन फाइव बिसफॉस्फेट में चेंज हो गया, ये आपका कार्बोक्सिलीकरण हुआ। इतनी बात क्लियर। अब सेकंड जो अभिक्रिया होगी यहाँ पर क्या हो रही है, ये फिर इसका कार्बोक्सिलीकरण हो रहा है यहाँ पर, तो ये चेंज हो जाएगा आपका, ठीक है। अब देखिए, हाँ, पहला यहाँ पर सिर्फ इतना देखना है कि CO2 का जो चेंज हुआ है यौगिकीकरण वो राइबोलोज वन फाइव बिसफॉस्फेट में चेंज हुआ है। अब यहाँ से जो यहाँ से अभिक्रिया होगी वो सबसे पहले कार्बोक्सिलीकरण की होती है, कार्बोक्सिलेशन की होगा। यहाँ पर रुबिस्को एंजाइम्स की प्रेजेंट में ये चेंज हो जाता है थ्री फॉस्फोग्लिसरेट में। क्या चेंज हो जाता है, ये थ्री फॉस्फोग्लिसरेट के दो अणु में चेंज हो जाएगा, ठीक है। ये भी ध्यान रखना है कितने अणु बनेंगे यहाँ पर, दो अणु बनते हैं, ठीक है। क्लियर इतनी बात? दो अणु जैसे ही बन जाएंगे ठीक है ना। अब इतनी बात ध्यान रखनी है। अब यहाँ पर क्या हो रहा होगा, जैसे यहाँ पर जो दो अणु बने हैं थ्री फॉस्फोग्लिसरेट के, ये चेंज हो जाएंगे किसमें, इनका अब अपचयन हो जाएगा। जब इनका अपचयन होगा, ये टूटेंगे तो इनसे ऊर्जा मुक्त होगी। यहाँ पर क्या होता है, एटीपी चेंज हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर एटीपी और एनएडीपीएच क्या हो जाते हैं, इनका यूज हो जा रहा है, है ना, क्योंकि यूज करेगा ये अपने भोजन बनाने के लिए। तो यहाँ पर इसने क्या करा, प्रकाशीय अभिक्रिया के एटीपी और एनएडीपीएच का उपयोग करा अपचयन की अभिक्रिया के अंतर्गत, ठीक है। और अगर एटीपी का यूज करेगा तो कौन सी गैस फिर निकल जाएगी, कौन सी ऊर्जा निकलेगी, एटीपी से एडीपी निकलेगा, ठीक है, और एनएडीपीएच से आईपी एनएडीपी निकल जाता है, ठीक है। क्योंकि जब हम पढ़ रहे थे ना प्रकाशीय अभिक्रिया में कि एडीपी से एटीपी बन रहा था, और हमने यहाँ पर अभिक्रिया देखी थी कि एनएडीपीएच से एनएडीपीएच बन रहा था, है ना। तो अब ये अभिक्रिया वापस उल्टी होगी, क्योंकि अब वो इसका यूज करेगा एटीपी का, और जो बाहर निकालेगा वो क्या निकाल रहा है, एडीपी निकाल रहा है। क्लियर इतनी बात, ठीक है। यहाँ पर क्या हो गया, अब ये होती है अभिक्रिया सेकंड अपचयन की होगी। तो याद रखना यहाँ पर इसने अपचयन में एटीपी के कितने अणु का यूज करा है, दो अणु का। ये भी ध्यान रखना यहाँ पर कितने अणु का यूज करा है, ऊर्जा के दो अणु का। तो यहाँ पर एटीपी का दो अणु, ठीक है, क्लियर इतनी बात। अब यहाँ पर क्या होगा, जैसे अपचयन हो जाएगा उसके बाद टाइरोज फॉस्फेट बन गया। अपचयन के पश्चात टाइरोज फॉस्फेट बन जाता है, और ये टाइरोज फॉस्फेट आगे चल करके क्या बना रहा है, शर्करा का निर्माण बन रहा है। तो यहाँ पर क्या हो गया, ग्लूकोज का निर्माण हो गया, ठीक है। तो हमने जैसे कहा था जो केल्विन चक्र है वो एक चक्रीय अभिक्रिया है, अर्थात अब जो टाइरोज फॉस्फेट होगा इसका पुनरुद्भवन होगा। तो यहाँ पर पुनरुद्भवन करने के लिए भी एनर्जी की आवश्यकता होगी। तो यहाँ पर एट एट जो एक एडीपी अणु होता है इसकी प्रेजेंट में, ठीक है, यहाँ पर कितने, एक अणु, किसका, एटीपी अणु की आवश्यकता। तो यहाँ पर टाइरोज फॉस्फेट का फिर से पुनरुद्भवन होगा और यहाँ पर एट एटीपी की आवश्यकता होगी, जिससे एक एडीपी अणु निकलता है, ठीक है। और यहाँ पर पुनरुद्भवन होगा, जैसे टाइरोज भवन एक ऊर्जा का प्रयोग करेगा वो वापस चेंज किसमें हो जाता है, राइबुलोज वन फाइव बिस फॉस्फेट में। और ये इतनी सी आपकी जो अभिक्रिया पूरी कहलाती है, ये कहलाएगी क्या, ये कहलाती है केल्विन चक्र। एक चक्रीय रूप में हो रही है। यहाँ पर CO2 से किस प्रकार से ग्लूकोज का निर्माण हो रहा है, ठीक है। और ये कि धीमी गति से होने वाली प्रोसेस है। सबसे पहले कार्बोक्सिलेशन होगा, उसके बाद यहाँ पर अपचयन होगा। अपचयन में एक तो इसको दो एटीपी अणु की आवश्यकता होगी। फिर जब ये क्या बन जाता है, ग्लूकोज में चेंज हो जाएगा, जो टायरोस फॉस्फेट होगा वापस उससे राइबुलोज वन फाइव बिस फॉस्फेट बनाना होगा, तो उसका पुनरुद्भवन करने के लिए फिर से ऊर्जा की आवश्यकता होगी। तो यहाँ पर वो सिर्फ एक एटीपी अणु की आवश्यकता होती है। यहाँ पर क्या होगा, सिर्फ एक एटीपी अणु भाग लेता है और उसके पश्चात राइबुलोज वन फाइव बिस फॉस्फेट बनता है। क्लियर इतनी बात सबको? ठीक है, तो अब मैंने क्या कहा, ये बहुत धीमी गति से हो रही है ये क्रियाएं, ठीक है। तो ये क्रियाएं लगातार क्या होती है, छह चक्कर में होती है, यानी ये चक्कर छह बार जब चलेगा ये चक्कर, इसलिए मैं यहाँ पर छह बार ये चक्कर लिख रही हूँ, ठीक है। जब ये चक्कर क्या होता है, छह बार चलेगा, उसके पश्चात ही ग्लूकोज का निर्माण होगा। यहाँ पर क्या होगा, ये चलता रहेगा चलता रहेगा, जब यहाँ पर छह चक्कर पूर्ण हो जाएंगे उसके बाद यहाँ पर ग्लूकोज का निर्माण होता है। तो अगर हम कहें कि यहाँ पर छह चक्कर की आवश्यकता है, छह चक्कर है, इतनी बात ध्यान, ये बहुत इंपॉर्टेंट बता रही हूँ इसलिए सब ध्यान से सुनना है। हमने कहा कि केल्विन चक्र से ग्लूकोज का निर्माण जब यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड का हम यौगिकीकरण छह बार करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगी, हम देखते हैं कि एनर्जी की आवश्यकता कितनी पड़ रही है। अगर हम बात करते हैं कि एक चक्कर, एक चक्कर की बात करें, अगर हम कहेंगे कि एक चक्कर में अगर हम बात करें कि कितने ऊर्जा के अणु की आवश्यकता हो रही है, कितने एटीपी अणु की आवश्यकता हो रही है, तो मैंने अभी आपको ये बताया कि यहाँ पर एक, अभी हमने सिर्फ एक चक्कर समझा, ठीक है। तो एक चक्कर में हमने देखा कितने एटीपी अणु बने, एक तो अपचयन में दो अणु की आवश्यकता पड़ी, दो, ठीक है, दो एटीपी अणु की आवश्यकता पड़ी। फिर हम यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर एटीपी अणु एक, यानी कि एक चक्कर में तीन एटीपी अणु की क्या हो रही है, जरूरत पड़ रही है, ठीक है। यहाँ पर तीन एटीपी अणु की हमें आवश्यकता पड़ रही है। क्लियर इतनी बात? ठीक है। तो अगर मैं ये बोलूं कि अगर हमें छह चक्कर चलाने हैं तो यहाँ पर कितनी आवश्यकता पड़ेगी एटीपी अणु की, तो आप क्या कर लोगे, छह चक्कर यानी कि तीन मल्टीप्लाई सिक्स इक्वल टू कितने हो गए, छह तीन अट्ठारह, यानी कि अट्ठारह एटीपी अणु की आवश्यकता पड़ती है आपके केल्विन चक्र के लिए। ग्लूकोज का निर्माण करना है अगर CO2 के यौगिकीकरण के लिए, तो यहाँ पर जो आपका अप्रकाशीय अभिक्रिया है वो प्रकाशीय अभिक्रिया के 18 एटीपी अणुओं को ग्रहण करता है। क्लियर इतनी बात? ठीक है। अब वापस हम NADPH की बात करते हैं, क्योंकि वहां पर एक NADPH की भी जरूरत पड़ी, तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कितने NADPH की अगर आवश्यकता बोले तो हम बोलेंगे कि दो NADPH की आवश्यकता पड़ रही है, है ना, है ना। तो दो NADPH की बात कर रहे हैं यहाँ पर, यहाँ पर दो NADPH की बात कर रहे हैं। तो अगर हम बोलेंगे कि छह चक्कर के लिए, है ना, अब देखते हैं यहाँ पर दो NADPH, तो हम ये क्या करेंगे कि यहाँ पर छह चक्कर के लिए हमें कितने चाहिए, six into two equal to कितने हो गए, बारह NADPH इतनी आवश्यकता पड़ रही है हमें ऊर्जा की। क्लियर इतनी बात सबको? हाँ क्लियर, सबको क्लियर हो गए यहाँ पर? जो भी भावना नेगी, भाव, Bhavani Singh, Mulla Ram, Durga Prasad, Aman Kumar, fact and learn, clear इतनी बात? किस प्रकार से आपने देखा? सबसे पहले आपको प्रोसेस समझनी है। जो केल्विन चक्र की प्रोसेस है वो तीन भागों में डिवाइडेड है। सबसे पहले हमने कार्बोक्सिलेशन देखा, किस प्रकार से CO2 का यौगिकीकरण होगा, ठीक है। उसके पश्चात हमने देखा कि अपचयन, अपचयन की अभिक्रिया के लिए यहाँ पर एटीपी की आवश्यकता होती है, दो अणु एडीपी और दो अणु एनएडीपीएच की आवश्यकता। क्लियर? उसके बाद हमने देखा कि वापस किस प्रकार से पुनरुद्भवन होता है, जहां पर एक एटीपी अणु की आवश्यकता होती है, और इस प्रकार से आपका वापस क्या हो गया, ये चक्रीय अभिक्रिया संपन्न हो जाती है केल्विन चक्र की। क्लियर हो गई होगी, ठीक है। तो यहाँ पर सिर्फ मेन बात यहाँ पर यह भी ध्यान रखना है कि आपको छह चक्कर, जब तक छह चक्कर नहीं होंगे तब तक यहाँ पर ग्लूकोज का निर्माण नहीं होगा। ऐसे नहीं सोचना है कि सिर्फ एक चक्कर आपने लगाया, यहाँ पर एक चक्कर केल्विन CO2 का यौगिकीकरण हुआ और ग्लूकोज का निर्माण हो गया। नहीं, पौधों को भी बहुत मेहनत करनी पड़ती है, जब तक ये छह चक्कर ना पूरा कर दे तब तक ग्लूकोज का निर्माण नहीं होगा। यहाँ पर उसको 18 एटीपी अणु का जब तक उसने क्या नहीं करा, प्रयोग नहीं करा, वो कैसे ग्लूकोज का निर्माण करेगा, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखना है। क्लियर इतनी बात? ठीक है, चलिए अब आगे चलते। अब हमने इसको थ्योरी में समझना है तो आपको थ्योरी तो बहुत अच्छे से आएगी। अब तो यहां तक हमने पढ़ लिया, ठीक है, तो ये भी पढ़ लिया था। आगे चले, अब यहाँ पर मैंने बोला कि जो C3 पथ को तीन चरणों में बांटा गया है, इसको सरल करने के लिए, इसे अच्छे से समझने के लिए पहले वाले में कार्बोक्सिलीकरण होगा, दूसरे में अपचयन होगा और तीसरे में वापस पुनरुद्भवन हो जाता है। क्लियर? आगे अब देखेंगे सबसे पहले कार्बोक्सिलीकरण में क्या-क्या होता है। तो यहाँ पर CO2 के यौगिकरण से एक स्थिर क्या बनेगा, कार्बनिक मध्यस्थता बनती है। सर्वप्रथम मैंने बताया था कि CO2 क्या हो रहा है, RUBP यानी राइबुलोज वन फाइव बिस फॉस्फेट से अभिक्रिया कर पहला यौगिक बनाता है। पहला यौगिक क्या बना रहा है, थ्री पीजीआर बना रहा है, है ना, थ्री पीजीआर बना रहा है और उसके कितने अणु बनाता है, दो अणुओं का निर्माण करता है। और अगर वो ये सारी क्रिया कर रहा है तो उसको कौन प्रेरित कर रहा है, उसको जो प्रेरित करने वाला एंजाइम है वो होता है आपका रुबिस्को। रुबिस्को यानी कि हम ribulose one five bis phosphate carboxylase oxidation हम इसे बोलते हैं, इसका जो पूरा नाम होता है RUBP, ठीक है। एंजाइम की आवश्यकता पड़ती है ना किसी भी अभिक्रियाओं को बढ़ावा देने के लिए, तो ये आपको एकदम क्लियर रखना है कि कार्बोक्सिलीकरण में क्या क्या हुआ, CO2 का यौगिकीकरण हुआ। सबसे पहले दो थ्री पीजीए अणु का निर्माण हुआ और ये सारी जो अभिक्रियाएं करने के लिए प्रेरित करने वाला एंजाइम था वो रूबिस्को था। क्लियर इतनी बात? ठीक, आगे चले दूसरी अभिक्रिया। दूसरी अभिक्रिया में क्या हो जाएगा? अपचयन होगा, यानी यह प्रतिक्रिया की एक श्रृंखला होगी जिसमें ग्लूकोज का निर्माण होता है। यानी जैसे क्या हो जाएगा, जैसे आपका जो पीजीए होगा उसका अपचयन होना स्टार्ट हो जाएगा तो यहाँ पर ग्लूकोज का निर्माण हो जाता है। प्रत्येक CO2 के अपचयन हेतु दो अणु एटीपी के आवश्यकता होते हैं और दो अणु NADPH की आवश्यकता होगी। क्लियर इतनी बात का उपयोग होगा, ठीक है। तो एक ग्लूकोज अणु के निर्माण के लिए CO2 के छह अणुओं की आवश्यकता होती है। मैंने आपको बताया था ना कि यहाँ पर छह चक्कर लगेंगे, यानी छह चक्कर यानी कि सिक्स CO2 की आवश्यकता होगी यहाँ पर, ठीक है। तो इतनी बात ध्यान रखना है कि सिक्स छह बार जो छह CO2 होंगे उनका यौगिकीकरण होगा, उतनी जो ऊर्जा की आवश्यकता होगी, इसलिए हमने इसको डिवाइड किससे कर लेते हैं, हम सिक्स से डिवाइड करते हैं और इसको भी हमने सिक्स से डिवाइड करा। और आगे यहाँ पर तीन इसलिए बोला है क्योंकि पुनरुद्भवन में भी एक एटीपी अणु की आवश्यकता पड़ेगी, जिससे कि जो एटीपी हो जाते हैं उनकी संख्या तीन हो जाएगी। लास्ट में एटीपी कितने बन जाते हैं, अट्ठारह बन जाते हैं। क्लियर इतनी बात सबको? क्लियर? तो यहाँ पर ये ध्यान रखना है आपको, ये पूरी एक अभिक्रिया धीमी गति से चलती रहती है चक्रीय रूप में। पुनरुद्भवन की बात करेंगे, यदि चक्र को बिना बाधा के जारी रखें तो CO2 ग्राही अणु RUBP का पुनरुद्भवन होना आवश्यक हो जाता है, ठीक है। यानी कि वो अभिक्रिया क्या होगी, दोबारा चलती चलती रहेगी वापस, तो वहां पर पुनरुद्भवन के चरण में भी RUBP गठन हेतु फास्फोरिलेशन के लिए एटीपी की आवश्यकता होगी, है ना। पुनरुद्भवन वापस करना है तो वहां पर भी ऊर्जा की आवश्यकता होनी आवश्यक है। क्लियर? ग्लूकोज के एक अणु का निर्माण के लिए छह चक्करों की आवश्यकता होती है, ये मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। अगर हम इसको निकालेंगे तो एक चक्कर में तीन एटीपी अणु, ठीक है, और दूसरे में कितना हो रहा है, दो NADPH अणु की आवश्यकता हो रही है। तो ग्लूकोज के निर्माण में कुल की बात करेंगे तो तीन एटीपी अणु बराबर कितने हो गए, छह चक्कर, ये क्या होंगे चक्कर, और एक में कितने एटीपी चाहिए, तीन एटीपी, तो ये टोटल कितने हो गए आपके, अठारह एटीपी, ठीक है। और हमने देखा कि एक चक्र में सिर्फ दो NADPH की जरूरत पड़ रही थी, जहां पर अपचयन की अभिक्रिया देखी थी, तो अगर हम छह चक्कर की बात करेंगे तो यहाँ पर टोटल बारह NADPH की आवश्यकता होती है। क्लियर हो गया कि अब कहीं भी आपसे ये पूछा जाएगा कि आपको किस किस की आवश्यकता पड़ेगी, तो आपको ये क्लियर रखनी है ये बातें, ठीक है। यहाँ पर फॉस्फोग्लिसरिक अम्ल हो जाता है पीजीए की फुल फॉर्म जो है, मैंने आपको शुरू में बताई थी, फॉस्फोग्लिसरिक अम्ल पीजीए की फुल फॉर्म होगी। क्लियर? अब तो नहीं है कंफ्यूजन? कौन पूछ रहा है ये? भवानी नेगी, भवानी सिंह।
क्लियर हो गया? तो ये बात समझ में आ गई कि किस प्रकार से हम कह सकते हैं कि केल्विन में क्या हो गया, ये जो आपको लास्ट में डायग्राम दे रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात करेंगे कितने कितनों की आवश्यकता पड़ रही है, अगर हमने यहाँ पर लिया है कि अगर ग्लूकोज का निर्माण करना है, अगर एक ग्लूकोज का निर्माण करेंगे तो उसके लिए 6 CO2 होना आवश्यक है, इसलिए वो केल्विन चक्र 6 चक्करों में चल रहा है। क्लियर? ठीक है। वहां पर अगर एटीपी की बात करेंगे, जो एटीपी निकल रही है ये एटीपी, ये आवश्यकता है, है ना, ये आवश्यकता है, इसलिए अंदर लिखा हुआ है। अंदर क्या है, आवश्यकता है कितने, 18 एटीपी अणु की, और उसके बाद जो रिलीज हो जाता है वो 18 एटीपी हो जाता है। क्लियर इतनी बात? उसी के प्रकार क्या हो जाता है, यहाँ पर 12 एनएडीपीएच की आवश्यकता होगी और उससे जो 12 क्या निकलते हैं, एनएडीपी निकलते हैं। तो इससे बहुत घुमा फिरा करके क्वेश्चन आपके बनाए जाते हैं, इसलिए आपको क्लियर रखना है, ठीक है। लेकिन मैम नहीं, अच्छा तो वहां पर फिर वो आगे कैलकुलेशन होगी ना जब फैक्ट एंड लर्न, तो वहां पर फिर वो और ज्यादा क्लियर हो जाता है, ठीक है। यहाँ पर जो एनसीईआरटी में आपको मेंशन करके दे रखा है तो इस प्रकार से दिया है कि ये यहाँ पर आपके लिए तीन एटीपी अणु, कितना, हाँ तीन एटीपी अणु की आवश्यकता पड़ रही है। उसके आगे भी कैलकुलेशन दी होगी, अगर हम एनएडीपीएच को क्या मान ले तीन अणु एटीपी के, तो फिर आगे चल करके उसका कैलकुलेशन करके फिर वो अलग निकलेगा। क्लियर इतनी बात? जो अभी जो एनसीईआरटी का जो आपकी करंट में जो ये दे रखा है वो ऐसे दे रखा है कि अगर आप केल्विन चक्र की बात करोगे तो यहाँ पर एटीपी को अलग रखा है, एनएडीपीएच को अलग रखा है। यहाँ पर एटीपी की आपको तीन अणु यानी कि 18 एटीपी अणु की आवश्यकता होगी और एनएडीपीएच की 12 अणु की आवश्यकता होगी। क्लियर? हाँ ठीक है भवानी सिंह, वो हाँ आगे है वो कि यहाँ पर 38 एटीपी अणु की आवश्यकता पड़ती है टोटल टोटल कर करके। चलिए इतनी बात क्लियर है ना सबको? तो यहाँ पर यही पूछा जाएगा। अब आपके जो क्वेश्चन एग्जाम में क्या पूछे जाते हैं, केल्विन चक्र को समझाइए, तो फिर समझा लोगे आप अच्छे से। सिर्फ आपको ध्यान रखना है यहाँ पर जो आपका ये पूरा चार्ट बन रखा है, किस प्रकार से तीन अभिक्रिया हो रही है। पहले कार्बोक्सिलेशन हो रहा है, अपचयन हो रहा है। याद रखना अपचयन में और पुनरुद्भवन में जो ऊर्जा होगी उसकी आवश्यकता पड़ती है। ये ऊर्जा कहाँ से आ रही है, जो प्रकाशीय अभिक्रिया है उसके द्वारा उत्सर्जित जो उत्पाद जो बने हैं उनसे अप्रकाशीय अभिक्रिया कर रहा है कौन, अब अप्रकाशीय अभिक्रिया उस उत्पाद को ग्रहण करके अपने भोजन का निर्माण करता है। क्लियर इतनी बात? हाँ ठीक है, चलिए सही, अब इतनी बात ध्यान रखनी है आपने। तो अब यहाँ पर कोई क्वेश्चन है तो जल्दी बता दो, बताइए बताइए। ठीक है, सपना, अमन कुमार, तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर ये भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आपको कि केल्विन चक्र में कितने एटीपी अणु की आवश्यकता पड़ती है। अब आपको क्लियर हो गया है कहाँ कहाँ पर, दो यहाँ पर और एक यहाँ पर तीन, ठीक है। दूसरा एक तो रिडक्शन में और एक रीजनरेशन में, जहां पर वापस उसको निर्माण करना है और जहां पर टूटना है वहां पर भी उसको आवश्यकता पड़ेगी ऊर्जा की, ठीक है। लेकिन जो पहली वाली प्रोसेस है कार्बोक्सिलेशन में, यहाँ पर रूबिस्को एंजाइम्स की आवश्यकता पड़ती है इसे CO2 के यौगिकीकरण करने के लिए। क्लियर? ठीक है, चलिए। हाँ, तो फिर अब लास्ट में स्क्रीनशॉट की बारी, स्क्रीनशॉट लीजिए और इसको फिर ध्यान से पढ़ना। चलिए, one two three, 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 one two three. ठीक है, चलिए ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक आप अपनी अच्छी।